नमस्कार दोस्तों, जीएसटी में क्या अभी भी कोई amnesty scheme चल रही है? अगर चल रही है तो वो क्या है और उसका क्या बेनिफिट कैसे हम उठा सकते हैं दोस्तों, ये वीडियो आज इसी के ऊपर है। गवर्नमेंट ने रिसेंटली एक नोटिफिकेशन दिया था इस amnesty scheme के ऊपर और अभी कल ही गवर्नमेंट ने जीएसटी पोर्टल पे Advisory भी इश्यू करी है कि आप इस amnesty scheme का बेनिफिट कैसे उठा सकते हैं दोस्तों। तो आइए बढ़ते हैं वीडियो पे आगे। आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe करना ना भूले दोस्तों। तो चलिए देखते हैं क्या है वो नई amnesty scheme. ये amnesty scheme है दोस्तों appeal फाइलिंग से रिलेटेड। जी हाँ, कौन से ऑर्डर्स, जो ऑर्डर सेक्शन 73 74 में इश्यू हो चुके थे 31 मार्च 2023 से पहले, अगर आपके केस में 31 मार्च 2023 से पहले सेक्शन 73 और 74 में कोई ऑर्डर इश्यू हो चुका था और आप उसकी अपील टाइमली फाइल नहीं कर पाए थे, तो आपको एक वापस मौका मिला है टाइमली फाइल करने का। पहले केसेस। दूसरे केसेस, आपने फाइल तो कर दी थी लेकिन वो टाइमली नहीं करी थी, टाइम बार्ड थी और वो रिजेक्ट हो गई, क्या उनके केस में अपील की जा सकती है? जी हाँ दोस्तों, उनके केस में भी अभी 31 जनवरी 2024 तक अपील की जा सकती है, जो गवर्नमेंट ने नोटिफिकेशन नंबर फिफ्टी थ्रू, 53 जो सेकेंड नवंबर को आया था उसके थ्रू भी बताया था। लेकिन इसके लिए, ये बेनिफिट उठाने के लिए आपको कुछ कंप्लायंस भी करनी पड़ेगी। क्या वो कंप्लायंस, आइए दोस्तों देखते हैं। Taxpayer can now file an appeal in form GST APL 01 on the GSTN portal on or before 31 January 2024. दो इकतीस जनवरी 2024 से पहले आपको जीएसटी एपीएल में फाइल करनी है। For the order passed by the proper officer on or before 31 March 2023. इकतीस मार्च 2023 से पहले जो ऑर्डर आया था उसकी अगर आपको अपील फाइल करनी है 31 जनवरी 2024 तक कर सकते हो एपीएल 01 में। लेकिन it is further advised that the taxpayer should make payment for entertaining the appeal by appellate officer as per the provision of notification number 53. लेकिन अपील फाइल आप करोगे वो एक्सेप्ट तभी होगी जब नोटिफिकेशन नंबर 53 में ये बता के ब, ब, बताया जो अमाउंट था उसमें वो आपने वो डिमांड का अमाउंट आपने जमा करा दिया हो। क्या जितनी हमारी डिमांड थी क्या पूरी हमें जमा करानी है या कुछ परसेंटेज जमा कराना है, ये नोटिफिकेशन नंबर 53 ने बताया। और क्या बताया नोटिफिकेशन नंबर 53 ने, ये अमाउंट बताया दोस्तों। पहला अमाउंट तो उन्होंने बताया कि जो भी डिमांड आपने एडमिट कर ली है, लेट सपोज 1 करोड़ रुपए की डिमांड आई, उसमें से आपने 20 लाख की डिमांड एडमिट कर ली, आपने 20 लाख की डिमांड एडमिट कर ली तो वो तो आपको पूरी जमा करानी है। बाकी जो रिमेनिंग डिमांड है 80 लाख रुपए जो बचा उसका आपको इक्वल टू 12.5%, साढ़े बारह परसेंट आपको जमा कराना पड़ेगा। और उस 80 लाख का साढ़े बारह परसेंट आपको जमा कराना है और उस साढ़े बारह परसेंट साढ़े बारह परसेंट का भी कम से कम ट्वेंटी परसेंट आपको इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से जमा कराना है। आप कहीं सोचो कि मेरे पास तो बहुत सारा इनपुट पड़ा है, मैं सारा का सारा ही जमा करा देता हूं इनपुट से। नहीं दोस्तों, जो डिमांड आपने एडमिट कर ली है वो तो आपको जमा करानी ही करानी है, जो डिमांड आपने एडमिट नहीं करी है उसका साढ़े बारह परसेंट आपको जमा कराना है और उसका भी बीस परसेंट आपको इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर से जमा कराना है। ये तो उन केसेस की बात हो गई जहां पे हमने अपील फाइल नहीं करी थी। अब हमने अपील फाइल कर दी थी और वो भी और लेट करी थी लेकिन अभी रिजेक्ट नहीं हुआ, वो भी अगर इसका बेनिफिट उठाना चाहते हैं तो उनको भी ये नोटिफिकेशन नंबर 53 में जो कैलकुलेशन करी है वो अमाउंट उनको जमा कराना है। जमा कराते समय उनको क्या सेलेक्ट करना है दोस्तों, पेमेंट टुवर्ड्स डिमांड वाला ऑप्शन उनको सेलेक्ट करना है। उसके बाद मान लो आपने अपील पहले फाइल कर दी थी बट टाइम बार्ड की वजह से रिजेक्ट हो गई थी, तो आपको क्या करना है दोस्तों, तो आपको रिफाइल करने में दिक्कत आ रही होगी, उस केस में आपको ग्रीवेंस रिड्रेसल पोर्टल पे जाना है और वहां पे आपको amnesty scheme की कैटेगरी में then sub category amnesty scheme issue in appeal filing, ये टिकट आपको रेस करनी है दोस्तों। साथ में अगर आपका अपील रिजेक्ट हो गई थी एपीएल जीरो टू में और उसके बाद रिजेक्शन ऑर्डर आपका आ चुका है एपीएल जीरो फोर में due to application file being time barred, late आपने फाइल करी थी, उस केस में आपको आपके कंसर्न ऑफिसर से मिलना पड़ेगा, जो भी रेस्पेक्टिव अपीलेट अथॉरिटी है उससे आपको मिलना पड़ेगा। अपीलेट अथॉरिटी क्या करेगी, सारी डिटेल चेक करने के बाद ये आपका केस फॉरवर्ड करेगी GSTN through the state nodal officer और उसके बाद आपके पोर्टल पे आप जाके फाइल कर पाओगे दोस्तों। तो ये दो तीन केसेस थे कि अपील फाइल ही नहीं करी थी अभी तक, तो आप फाइल कर सकते हो उस अमाउंट का पेमेंट करके, जो आपने अमाउंट एडमिट कर लिया वो पूरा, और साढ़े बारह परसेंट जो आपने एडमिट नहीं किया। आपने अपील पहले फाइल कर दी थी और आप चाहते हो कि उसमें amnesty scheme का आपको बेनिफिट मिले तो आपको बैलेंस अमाउंट जमा करा देना है। उस समय अगर आपने कुछ अमाउंट जमा कराया हो तो। आपने अपील फाइल कर दी थी बट टाइम बार्ड की वजह से रिजेक्ट हो गई थी, अब आप वापस फाइल नहीं कर पा रहे हो, तो आपको ग्रीवेंस रिड्रेसल पोर्टल पे जाके टिकट रेस करनी है। साथ में अगर एपीएल जीरो फोर आपका इश्यू हो गया था उस केस में आपको आपके रेस्पेक्टिव अपीलेट अथॉरिटी से भी मिलना पड़ेगा, सो दैट वो डिटेल चेक करके ये सारी डिटेल जीएसटीएन को भेजेगी दोस्तों। साथ में it is important to note that for APL zero four issued cases no direct representation will be entertained by GSTN. मतलब अगर एपीएल जीरो फोर इश्यू हो गया है तो कहीं सोचो कि जीएसटीएन आपके टिकट्स मान लेगा, नहीं, आपको आपके अपीलेट अथॉरिटी के पास जाना है। अगर एपीएल जीरो फोर इश्यू नहीं हुआ है, एपीएल जीरो टू आपके पास है, उस केस में आप ग्रीवेंस पे टिकट रेस कर सकते हो दोस्तों। तो अगर अभी तक आपके केस में ऐसा है, आपको इस amnesty scheme का बेनिफिट उठाना है, आपको अपील फाइल करनी है, तो इकतीस जनवरी 2024 से आप फाइल कर से पहले पहले फाइल कर दे। मुझे बहुत कम चांसेस लगते हैं कि ये डेट बढ़ेगी क्योंकि ऑलरेडी काफी अच्छा टाइम इसमें दिया गया है दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, नई जानकारी में, नई जानकारी के साथ। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।